वेल्कम टू साइंक्लासेज तो क्लास साइंस के लिए एक और नया वीडियो अभी हमने शरी स्टार्ट किया जिसमें आपको जो है आपकी साइंस की बुक में जितने भी कोश्चन्स दिये हैं उनके सॉलिशन्स आपको यहां पर दिये जाएंगे तो यह चलने वाली है ठीक है तो शुरू करते हैं आज के क्लास आज हम ले रहे हैं केमिकल रेक्शन सेंड इक्वेशन जो की फर्स चेप्टर है इसका इंट्रेक्स क्वेश्चन जो है वो पेज नंबर टैन पर गिवन है तो इसके कंप्लेट आंसर्स और सॉलिशन्स और एक्स्प्लेशन आपको यहां पर दिये जा रहे हैं तो आप इन आंसर्स को नोट डाउन भी कर सकते हैं ठीक है जो एक सबस्टेंस है जो वाइट वॉश करने में काम आता है वाइट वॉश इसको पुता ही कहते हैं हिंदी के अंदर ठीक है पहले के टाइम में जो है दिवार उपत किया जाता था आजकल कलर होता है इस तो यह एक्स सबस्टेंस कौन सा है इसका फॉर्मूला क्या है इसका फॉर्मूला है तो आप से नाम पूछा था और फॉर्मूला पूचा था नाम तो हो गया एक्साइड और फॉर्मूला हो गया c a o और इसकी रेक्शन आपको दे नी है तो कैल्शियम ओक्साइड है सबस्टेंस इसकी वाटर से रीक्शन है तो फोर्मिशन होता है कैल्सियं हिड्राओक्साइड का जिसको कि अकटे में बुझा रचुना कहते हैं और इसी का यूज वाइट वाशिंग में करते हैं, ठीक है? So second question is, why is the amount of gas collected in one of the test tubes in activity 1.7 double, the amount collected in other named the gas, ठीक है? एक तो बताना है कि आपको जो activity 1.7 है, उसमें एक test tube में gas का amount ज्यादा होता है, जुसरे में काम होता है, और वो gas कान सी है, ठीक है? So, तो आंसर इसका यह है, in activity 1.7, gas collected in one of the test tubes, it is double of the amount collected in other, ठीक है? Because, water gets hydrolyzed to release hydrogen and oxygen gases, ठीक है? जब इस activity के थरू, हम water का electrolysis करते हैं, या hydrolysis करते हैं, तो उसे hydrogen और oxygen gas का formation होता है. After electrolysis, two molecules of hydrogen and one molecule of oxygen gas are released. तो जब water का electrolysis होता है, तो उसमें two molecules of hydrogen हमको मिलते हैं, और one molecule oxygen gas का मिलता है. Hence, the amount of hydrogen collected would be double than that of oxygen. ठीक है? तो यह experiment है, इसके अंदर है, तो इसमें जो है, यह हम जो है, इसमें water का electrolysis कर रहा है, जिसमें यह electrodes लगेवे हैं, और यह test to base में gas खटा हो जाती है, तो यहाँ पर जो है, यह hydrogen gas का amount ज्यादा होता है, और oxygen gas का amount कम होता है. ठीक है? Because water का जब electrolysis करते हैं, तो hydrogen के दो molecule बनते हैं, और oxygen का एक molecule भी बनता है. ठीक है? अगर आप notes, solutions या PDF या e-book खरीबने चालते हैं, तो आप इस website पर जाकर के, केवल और केवल 7 रुपे में आप जो है, अगर आपको ये वीडियो का लगता है, तो subscribe है easier, science classes by नवी सक्सेना and हिमीका सक्सेना, मिलते हैं अब next video में.